अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. आज हम बना रहे हैं सागुदाने के कबाब। बहुत इजी बट डिलीशियस रेसिपी है और इसके सारे इंग्रेडिएंट्स बड़े आराम से हमारे किचन शेल्फ पे अवेलेबल होते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, प्योर वेजिटेरियन रेसिपी है बट मीट लवर्स के लिए कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, they can also try my recipe और मुझे ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा कि कैसी बनती है। सबसे पहले आलू ले लें और उनको बॉईल कर लें नमक डाल के, so that we can mash it properly. Sagudana इसको सोक कर लें चार से पाँच घंटे के लिए और इतना सॉफ्ट हो जाना चाहिए कि आपकी फिंगर्स में मैश हो सके। इसके अलावा प्याज चाहिए होगा आपको, जो आपने रफली चॉप कर लेना है। हरी मिर्चें रफ़ और फाइन जैसी भी चॉप करना चाहें। हरा धनिया ये भी आप रफ़ चॉप कर लें और इसके अलावा आपके ड्राई स्पाइसेस इसमें जाएंगे। This is it, इससे ज़्यादा आपको और कुछ भी नहीं चाहिए। तो चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलू और सागुदाना को आपने मिक्स कर लेना है। सागुदाने को प्रॉपरली ड्रेन होना चाहिए और आलू प्रॉपरली मैश होने चाहिए। उसके बाद आप इसमें ऐड करेंगे अपने प्याज, जिनको आपने रफली चॉप किया हुआ है। बिल्कुल फ़ाइन चॉप नहीं करना, अदरवाइज़ उसका टेस्ट प्रॉपरली फील नहीं होगा आपको। इसके बाद इसमें हरी मिर्चें जाएंगी, बट आप इसको लास्ट पे भी ऐड कर सकते हैं if you have sensitive hands और सेंसिटिव स्किन। अदरवाइज़ आप इसको भी ऐड करें। If you are a pro और if you are a mom तो आप आराम से इसको मिक्स कर सकते हैं, but if you are not then don't take risk. इसके अलावा आपके ड्राई स्पाइसेस इसमें ऐड करें और इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। और सबसे लास्ट पे हरा धनिया आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग है, बट इसको भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लें एंड that's it, आप रेडी हैं। अब इसके बाद आपको प्रो टिप्स की ज़रूरत है, जो कि दो तीन मैं आपको देने जा रही हूँ। सबसे पहले पानी ले लें। ये आपको आलू के बैटर के साथ कोई भी रेसिपी तैयार करते हुए एक मस्ट have है और इसको आपने इग्नोर नहीं करना, so that your hands remain clean. आपने एक ढक्कन ले लेना है, किसी भी बॉटल का ढक्कन ले लें या आप कोई ऐसी शेप ले लें जिस शेप में कबाब आप रेडी करना चाहते हैं और उसको अपने पास रख लें। इसके अलावा आपको एक पेपर बैग चाहिए होगा, बहुत आराम से हर घर में अवेलेबल होता है। उसको काट के एक छोटा सा पीस अपने पास रख लें। और चलें अब शुरू करते हैं। मैं आपको बताती हूँ कि करना क्या है। आपने किसी भी बॉटल के ढक्कन को लेके उसके ऊपर उस पेपर बैग को स्प्रेड कर लेना है। इसकी वजह यह है कि आपके कबाब की शेप बड़े आराम से रेडी हो जाएगी, आपके हाथों को और आपके दिमाग को ज़्यादा <laughs> स्ट्रेस देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाथों पे पानी लगाएं एंड चलें जी फिलिंग करना स्टार्ट कर दें एंड that's it. आपका कबाब जो है वो आपकी मर्ज़ी की शेप में बड़े आराम से कन्वर्ट हो जाता है और आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। उसके किनारों को बराबर करें, उसको you know सेम शेप के कबाब बनाना एक बहुत बड़ा टास्क है और बड़ा ज़्यादा टाइम टेकिंग है। तो ये आपको एक शॉर्टकट एंड एक प्रो टिप मैंने आप बताई है, इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। एंड that's it, आपके कबाब रेडी हो गए हैं। चाहें तो इसको फ्रीज़ कर लें, चाहें तो इसको फ़ौरन फ्राई कर लें, it's all about your choice. Freeze कर लें तो जब दिल चाहे इसको निकाल के आप अपने सैंडविचेस पे स्प्रेड कर सकते हैं, अपने पुलाव के साथ इसको सर्व कर सकते हैं, whatever you like. Next step में आपने एक अंडा लेना है और उसको नमक एंड काली मिर्च डाल के अच्छे से बीट कर लेना है और उसकी कोटिंग तैयार कर लेनी है। That's it, इससे ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं चाहिए। बस इसके बाद एक पैन लें, उसको प्री हीट करें और उसमें ऑयल ऐड कर दें। ऑयल के टेम्परेचर को मेंटेन रखना है, लो से मीडियम फ्लेम रखना है। आपने इसको ज़्यादा गर्म भी नहीं करना और बहुत ठंडा भी नहीं होना चाहिए। अब आपने कबाब को प्रॉपरली कोट करना है अंडे के साथ और इसको ऑयल में डाल देना है। और अगेन फ्लेम का ख्याल रखना है, बट इसको तब तक इसकी साइड चेंज नहीं करनी जब तक ये एक साइड से प्रॉपरली गोल्डन ब्राउन कलर के किनारे आपको नज़र आना नहीं शुरू हो जाते। इसके बाद इसकी साइड को फ्लिप कर लें। माशाल्लाह कबाब ऑलमोस्ट डन हो चुके हैं। इसको आप उस वक्त तक गोल्डन ब्राउन करें जब तक आपका अपना पसंद का मर्ज़ी का रिक्वायर्ड गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता। एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ कि इन कबाब्स को आप विदाउट एग वॉश भी फ्राई कर सकते हैं, बट उसके लिए आप इसको तवे पे ट्राई कीजिएगा, इसको डीप ऑयल में ट्राई नहीं करना। आपने इसको शैलो फ्राई करना है बट ऑन तवा और ऑन एनी फ्लैट पैन, ठीक है। That is it. आपके माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म के गोल्डन ब्राउन और गोल्डन गोल्ड कलर के जो कबाब्स हैं वो रेडी हैं। इनको डिश आउट करें और जिस मर्ज़ी सॉस के साथ जो आपका दिल करता है उसके साथ खाएं और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।